Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
Woh Rehne Waali Mehlon Ki, Woh Rehne Waali Mehlon Ki.
Mrs Parashar बैठिए। अभी अभी आपकी आंखों में ड्रॉप्स डाले, थोड़ी देर आपको धुंधला दिखाई देगा, बट you don't worry.
जी ठीक है।
क्या हुआ माँ? अरे माँ हुआ क्या?
खुशी, ये लो, लिख दिया। लिख ली? हर शब्द प्यार के एहसास से भरा है। दिल की हर बात को शब्दों में पिरोकर कागज पे उतारा है।
तुम आए, मेरे लफ्जों को तरन्नुम मिली। तुम मुस्कुराए तो ये मुस्कान और खिली। वाह Pari, it's amazing, how romantic. Thank you Pari, thank you so much. कितना अच्छा लिख लेती हो तुम, जैसे कि मेरी मन की सारी बातें, मेरे दिल की हर बात जैसे तुमने इस कविता के रूप में लिखती हो। परी, तुम मेरी कितनी मदद कर रही हो। <laughs> मैं इतनी खुश हूँ कि मैं जैसे ही रोहित से मिलूंगी उसे ये दे दूं।
नहीं खुशी, ये मेरी हैंडराइटिंग है और रोहित मेरी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी तरह से जानता है। ये बात याद रखो कि ये कविता परी ने नहीं, मुस्कान ने लिखी है और वो तुम हो। अब तुम इसे अपनी कॉपी में अपनी हैंडराइटिंग में ढाल लेना। ये लो।
हेलो अक्षय।
हाय ईशाना, जल्दी से रेडी हो जाओ, मैं तुम्हें पिकअप करने आ रहा हूँ। फिर क्लब चलते हैं, वहाँ डिनर करेंगे और फिर
अब नहीं नहीं अक्षय, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है।
कम ऑन चलते हैं ना यार।
नहीं फिर कभी। Anyway thanks.
Hello Ishana.
Hello Ishana, क्या हुआ तुम्हें?
हाँ आदित्य।
तुम ठीक तो?
क्यों, क्या मतलब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। क्या तुम्हें लगता है कोई प्रॉब्लम होता है तभी मैं तुम्हें फोन करती हूँ? क्या मैं तुम्हें ऐसे फोन नहीं कर सकती?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है ईशाना। तुमने मेरे बारे में सोचा, तुमने मुझे याद किया, मुझे बहुत अच्छा लगा।
मैं तो तुम्हें अक्सर याद करती हूँ। तुम भी कभी कभी मुझे याद करके फोन कर लिया करो।
परी, खुशी खुशी अब तो खुश है ना?
वो बहुत खुश है, उसे तो जैसे उसकी जिंदगी मिल गई हो। खुशी के मारे उसके जमीन पे पैर ही नहीं टिकते आजकल।
रोहित को खोकर जो तूने अपने प्यार के पंख काट दिए, सच कहना परी, रोहित को खोकर क्या तेरे कदम आगे उठ पा रहे हैं?
आप और भाई साहब जैसे ही दिल्ली से आए, उन्होंने कहा कि हमारी परी की जिंदगी में तो कोई राजकुमार आएगा। वो बात सुनकर बहुत तकलीफ हुई। ऐसा लगा जैसे किसने मेरे दिल पर तीर चुभा दिया। क्या कहती मैं भाई साहब से कि हाँ भाई साहब, हमारी परी की जिंदगी में एक बहुत प्यारा सा राजकुमार आया था। हमारी परी खुद ही उसकी राहों से हट गई, अपने ही हाथों से अपनी खुशियां।
दानी माँ, मेरी जिंदगी में कुछ बुरा हो ही नहीं सकता है। आप ये बातें भूल क्यों नहीं जाती हैं?
कैसे भूल जाऊं और क्या भूल जाऊं परी? क्या मुझे दिखाई नहीं देता बेटा कि तू अपने गम को, अपने दुख को छुपाकर मुस्कुराने की कोशिश करती है? देख परी बेटा, मैं ये नहीं कहती कि जो कुछ तूने किया है उन सब बातों पर मुझे फख्र नहीं है, मुझे गर्व नहीं है। आज तेरी माँ जिंदा होती बेटा तो वो तुझ जैसी बेटी पर नाज करती, क्योंकि वो भी तो तेरे ही जैसी थी। अपने बारे में सोचने के से पहले दूसरों की खुशियों के बारे में सोचती थी। परी बेटा, एक बात याद रखना, जिंदगी में अगर प्यार मिल जाए, सच्चा प्यार, तो जिंदगी आसान हो जाती है।
दानी माँ, मेरी जिंदगी तो वैसे ही आसान है। मेरी जिंदगी में मुश्किलें आ ही नहीं सकती हैं। पूछिए क्यों?
क्यों?
क्योंकि मेरे पास आप और आपका प्यार है। और दानी माँ, आप ऐसा क्यों सोचती हैं कि मैंने कोई त्याग या बलिदान किया है? मैंने कोई त्याग व्याग नहीं किया है, यही मेरी किस्मत थी। हो सकता है रोहित और खुशी एक दूसरे के लिए बने हो। वो तो मैं जबरदस्ती उनके प्यार के रास्ते में आ रही थी। दानी माँ, अब आप बस उन दोनों की खुशी के लिए दुआ करेंगी।
लेकिन परी,
दानी माँ, अब ना तो हम इस बारे में कुछ सोचेंगे और ना ही कुछ कहेंगे। चलिए गुड नाइट दानी माँ, बहुत नींद आ रही है।
देखा रानी, शक्ल और अक्ल दोनों में तुझ पर ही गई है। इसे तेरी छवि कहूं या परछाई। मुस्कुराती है तो दूसरों के लिए, जीती है तो दूसरों की खुशी के लिए। खुशी को खुशियां देकर अपने आंसू अपनी पलकों में ही कैद कर लिए हैं।
इतनी रात को कौन आया है?
उम्मीद नहीं थी ना कि मुझे यहाँ दोबारा देखोगी। ओह, तो प्रिंस और रानी का ये लाडला इतना बड़ा हो गया है, पहचान ही नहीं पाई।
देखो, इतने सालों में मैं तुमसे एक भी पैसा नहीं मांगा ना, और मैंने अपने काम के साथ कोई बेईमानी भी नहीं की। किसी को कानों कान खबर नहीं लगी इसके बारे में, थापर परिवार को कुछ भी नहीं पता। तुमने जो चाहा वही मैंने किया है। फिर
हाँ, मैंने जो चाहा तुमने वही किया, लेकिन मैं ये हरगिज़ नहीं चाहती थी कि तुम इसे मेरी नजरों से भी बचा कर रखो, इसे मेरे सामने से इतना गायब कर दो कि मुझे तुम्हारा घर ढूंढते हुए यहाँ तक आना पड़े। अभी मेरी नजरों के सामने रहेगा, मेरी निगरानी में, समझ गई तुम? और मैं देखती हूँ कि तुम मुझे कैसे रोकती हो।
ये मेरा बच्चा है, मैं इसे लेकर।
Shut up!
अरे माँ, ये कौन है?
आदि तो सो जा, सो जा।
चलो मेरे साथ, तुम अब यहाँ नहीं रहोगे, तुम मेरे साथ रहोगे। चलो यहाँ से, चलो चलो यहाँ से, चलो यहाँ से, चलो मेरे साथ, छोड़ो इसका हाथ को, चलो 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 यहाँ से।
मैं आदित्य को कब तक अपनी ममता के पर्दे में छुपा कर रख पाऊंगी? इसका भरा पूरा परिवार है इस शहर में, और ये कामयाब, ये भी तो लौट आई है। अब तो सारे वक्त सर पर तलवार लटकी रहेगी कि न जाने कब मेरा बेटा मुझसे छिन जाए। नहीं, अपने आदित्य को खोकर मैं तो मर जाऊंगी।
हम अब मुंबई में नहीं रहेंगे।
क्या हुआ तुझे?
यहाँ का हवा पानी जमता नहीं है मेरे को, तबीयत ठीक नहीं रहती है ना। कितनी जगह पड़ी है, किसी भी छोटी जगह जाके रह लेंगे जहाँ खुली हवा हो। हाँ?
पर सावित्री तू समझती काय को नहीं है?
कह दिया ना, नहीं रहेंगे मुंबई में तो नहीं रहेंगे बस।
क्या हुआ माँ को?
अपन बात करता रहे, तेरी माँ समझती नहीं है। खुली हवा में रहेंगे। अरे खुली हवा में सिर्फ सांस ही सांस ले पाएंगे अपन लोग, खाएंगे क्या हवा? खुली हवा, खुली हवा के चक्कर में ना अपन दोनों की हवा टाइट हो जाएगी। और तेरे धंधे का क्या होगा?
देखो बाबा, अगर माँ की तबीयत यहाँ अच्छी नहीं रहती तो अपन को धंधे की कोई परवाह नहीं। माँ की तबीयत अपन के लिए सबसे पहले।
ए माँ के बाद रुकना। देख क्या है ना, तेरी माँ की तबीयत तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी से बातचीत हुई होगी तो वो टेंशन वेंशन ले रही होगी। तेरा बाबा है ना, अपन बात करके आता है, तू खा। सावित्री, ओए सावित्री, ए क्या हुआ तेरे को? ये तू अचानक उल्टी सीधी बातें करने लगी। ए ये टसवे क्या बारी है तू?
कामयाब मिली थी हॉस्पिटल में।
कौन काम है?
अरे वही जिसने अपने को पैसे दिए थे ना आदि को चुराने के लिए। मुंबई वापस आ गई है वो।
अरे तो आने देना, उनसे क्या लेने देना अपने को।
समझता क्यों नहीं है तू? आदि का पूरा परिवार मुंबई में रहता है।
अच्छा, आज अचानक तुझे उसके परिवार की याद आ गई? पर इससे पहले तो तूने कभी अपन को उसके परिवार के बारे में कुछ बताया नहीं। सावित्री, बोलना कौन है वो लोग? जरूर साली कोई पैसे वाले आसामी होंगे वो लोग। देख क्या है ना, उनसे थोड़ा बहुत माल अंदर हो जाएगा।
हे भगवान, ये मेरी जुबान से क्या निकल गया? उसे पता चल गया तो?
अरे बोलना कौन है वो लोग?
मैं नहीं जानती और जानना भी नहीं चाहती। बस इतना पता है कि वो लोग मुंबई आते जाते रहते हैं।
मुझे बस ये डर लगा रहता कि कहीं कोई मेरे आदि को मुझसे छीन के ना ले जाए।
अरे सावित्री, कुछ नहीं होगा। जो साला इतने सालों में नहीं हुआ अचानक कैसे हो जाएगा? और देख, अगर अपनी किस्मत में बेटे का प्यार नहीं है ना, तो लाख तालों में रख ले उसे, जिसकी नजरों में आना है ना वो साला आ जाएगा। देख सावित्री, तू उसकी रोजी रोटी पे ना लात मत मार, अपने बेटे की जिंदगी खराब नहीं करने का, समझी तू?
तुम आए मेरे लफ्ज़ों को तरन्नुम मिली, तुम मुस्कुराए तो ये मुस्कान और खिली। लफ्ज़ चुप है, क्या कहूँ तुम्हारे लिए, हर घड़ी ये दुआ करूँ तुम्हारे लिए कि ज़िंदगी में कभी कोई गम ना मिले, हर दम साथ तुम्हारा खुशी निभाए, पूरे हो सभी अरमान तुम्हारे, होठों पे सदा रहे मुस्कान तुम्हारे।
रोहित, अब तुम इस कविता को 108वीं बार पढ़ चुके हो, बस।
अभी 1800 बार पढ़ना बाकी है। कितने आसान शब्दों में तुमने अपनी दिल की बात कही है। कितनी डेप्थ है इसमें, दिल करता है इसमें डूब के मर जाओ।
इतनी अच्छी लगी तुम्हें?
ये तुम्हारे शब्दों का जादू तो था कि बिना तुम्हें देखे तुमसे प्यार कर बैठा। देखा जाए तो इसमें रिस्क तो था ही, और कुछ ज़्यादा ही रिस्की प्रूफ हुआ ये। Just kidding, हाँ। <laughs> तुम सोच भी नहीं सकते कि तुम्हारी कविता पढ़ के मुझे कितना चैन, कितना सुकून मिलता था। अब तुम्हें पाके मुझे लगता है कि मेरे पास दुनिया की सारी खुशियां हैं, ऐसी कोई चीज़ हो ही नहीं सकती। I'm so happy, I can't tell you. I'm really happy. I'm happy. I'm content. तुम आए मेरे लफ्ज़ों को तरन्नुम मिली, पूरे हो सभी अरमान तुम्हारे, होठों पे रहे सदा मुस्कान तुम्हारे।
रोहित, एक बात पूछूं?
पूछो,
सच सच जवाब देना।
पूछो तो सही।
आप रोहित, अगर तुम्हें ये पता चले कि मैं तुम्हारी मुस्कान नहीं हूं तो मेरे लिए तुम्हारी फीलिंग्स बदल जाएंगी क्या? मेरे लिए तुम्हारा प्यार कम हो जाएगा?
परी तुम जहां भी हो अभी इसी वक्त लाइब्रेरी पहुंचो।
रोहित, रोहित तुम
खुशी, रोहित, क्या?
झूठ बोला तुमने मुझसे। आज मेरे सामने हकीकत आ गई है, ये मेरी मुस्कान नहीं है।